We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
Hey guys, this is your host Hitesh Malviya, welcome to my YouTube channel. आज के video में बात करने वाले हैं कि you know एक नया नैरेटिव इमर्ज हो सकता है, नया नैरेटिव जो है काफ़ी जल्दी बन सकता है crypto के अराउंड, जो है DeFi का, you know DeFi में भी DeFi बैंक्स का, क्योंकि रिसेंटली अभी अमेरिका में तीन बैंक्स जो है वो शट डाउन हुए हैं और काफ़ी लोगों का पैसा उसके अंदर फंसा हुआ है। सो यहाँ पे बैंकिंग सिस्टम पे जो ट्रस्ट एक टाइम पहले लोगों का उठ गया था 2008 के आसपास, उसी टाइम पे बिटकॉइन का भी इन्वेंशन हुआ था। सो इतने सालों के बाद ऑलमोस्ट you know यहाँ पे पंद्रह साल मान लो, पंद्रह साल के बाद ऐसा हुआ है कि वापस बैंकिंग सिस्टम से लोगों का ट्रस्ट जो है ख़त्म हो रहा है। और you know यहाँ पे बिटकॉइन ने भी सॉर्ट ऑफ एक पंप दिया है कल और आज की अगर बात करते हैं तो। तो यहाँ पे you know एक तो बिटकॉइन इस वजह से बड़ा है, अगर अगर आप वो you know decode करने की कोशिश कर रहे हो कि बिटकॉइन कैसे पंप हुआ, क्योंकि ये तो डंप हो रहा था, प्राइस नीचे जा रही थी, हम तो शॉर्ट लेके बैठे थे, बट उसका जो फंडामेंटल साइड पर रीज़न ये है कि बिटकॉइन जिस चीज़ के लिए बना था, जिस सिचुएशन के लिए बना था, उस सिचुएशन वापस आ गई है। इसलिए फंडामेंटल वाइज बिटकॉइन को अच्छा परफॉर्म करना चाहिए। कई सारे स्टेबल कॉइन सेल करके भी लोग बिटकॉइन में मूव हो रहे हैं। इवन सीजे जो बाइनेंस के फाउंडर है, उन्होंने भी अनाउंस किया कि ऑलमोस्ट वन बिलियन डॉलर का जो रिकवरी फंड है वो अभी B T C, E T H, B N B में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे B T C, E T H, B N B जो जैसे टॉप के कॉइन्स हैं, वहाँ पे एक शॉर्ट ऑफ मोमेंटम बन सकता है। इसके अलावा जो ट्रेडिशनल बैंकिंग जो है वहाँ से लोग अपना पैसा मूव कर सकते हैं डिसेंट्रलाइज फाइनेंस में, DeFi बैंक्स में। जैसे बैंक्स में आप अपना पैसा डिपॉजिट करते हो तो आपको उसके ऊपर फिक्स डिपॉजिट जो आप कर रहे हो तो सॉर्ट ऑफ आपको रिटर्न मिलता है ना, इंटरेस्ट रेट के हिसाब से रिटर्न मिलता है जो डिपेंड करता है फोर परसेंट फाइव परसेंट साल भर का, इससे भी कम होता है कई जगह। और वही DeFi में वो रिटर्न आपको मिलता है और काफ़ी सही तरीके से मिलता है, ट्रांसपेरेंट तरीके से मिलता है। तो इस टाइप के कई सारे DeFi बैंक्स हैं, Aave, कंपाउंड, Liquity, ये उसके एग्जाम्पल्स हैं। सो ये जो प्रोजेक्ट्स हैं और इनके जो फोक्स हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, तो उसके बारे में इस video में बात करेंगे। So make sure you watch this video till the end, also make sure you subscribe to my YouTube channel so you don't miss any future update. So सबसे पहले जो प्रोजेक्ट अच्छा परफॉर्म कर सकता है तो वो है Aave और Aave के फोक्स। तो Aave सबसे बड़ा DeFi का लेंडिंग बोरोइंग प्रोटोकॉल है और इवन DeFi का जो पूरा मार्केट ही Aave नहीं बनाया अगर उस एंगल में बात करते हैं तो। तो ये फोक्स का जो डेटा जो है कहाँ मिलता है, वो DeFi लामा में मिलता है। और वो कैसे पता लगाते हैं, DeFi लामा कैसे यूज़ करते हैं, उसके ऊपर मैं डिटेल video पहले ऑलरेडी बनाया हुआ है, गाइड बनाई हुई है, तो आप उसको गो थ्रू कर सकते हो, तो आपको वो आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप से DeFi लामा यूज़ करके अल्फ़ा ढूंढे हैं, तो पता लगा ला कौन से कॉइन अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पे अगर Aave देखोगे तो Aave तो एक अच्छा कॉइन है ही है, और Aave का अगर प्राइस अगर आप देखते हो, पहले इनकी अगर प्राइस पहले देखते हैं कि किस टाइप से इनका प्राइस एक्शन हुआ है पिछले चौबीस घंटों पे, तो यहाँ पे एक एक्टिविटी काफ़ी सही हुई है, सॉर्ट ऑफ पंप आया है 64 से 73 डॉलर के आसपास प्राइस गई है पिछले एक दिन के आसपास के हिसाब से आप मान लो। और यहाँ पे ये बात क्लियर है कि लोग बाई कर रहे हैं, यहाँ पे वॉल्यूम आया है, अच्छा वॉल्यूम आया है, लोग बाई कर रहे हैं, आवे बाई कर रहे हैं। मेकर डाओ का कॉइन जो है मेकर वो भी बाई कर रहे हैं, उसमें भी अच्छा पंप आया है, उसका पंप इनफैक्ट काफ़ी सही आया, ऑलमोस्ट थर्टी फोर परसेंट के आसपास आया है। और एक सिंथेटिक्स करके उस, उसको भी बाई कर रहे हैं, और कंपाउंड है उसको भी लोग बाई कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे ये चीज़ तो क्लियर है कि लोग बाई तो कर रहे हैं, you know, यहाँ पे एक मोमेंटम तो बन रहा है। अभी मोमेंटम क्यों बन रहा है उसका रीज़न भी मैंने आपको बता दिया वैसे कि इसका रीज़न क्या है, और ये मोमेंटम कितना लंबा जाएगा वो देखने वाली बात है। बट अभी हाल फिलहाल के लिए एक मोमेंटम जो है यहाँ पे बना हुआ है। जैसे अगर कंपाउंड का यहाँ चार्ट देखोगे तो यहाँ पे भी शॉर्ट ऑफ सीधा, अगर कल का डेली कैंडल काफ़ी सही तरीके से क्लोज हुआ है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट के गेन पे क्लोज हुआ है, you know. तो ये एक फॉलिंग वेज था, वहाँ से ब्रेकआउट्स हुए हैं सबके। तो यहाँ पे ये जो कॉइन है ये तो आप देख ही सकते हो, you know. इसके अलावा इनकी जो Forks है, जहाँ पे दूसरे चेन पे Forks है, जहाँ पे you know low market cap की कुछ कॉइन्स है, तो वो भी आप देख सकते हो। उस एंगल में बात करते हैं तो जो आवे के Forks है उस पर रेडिएंट जो है वो सबसे ज़बरदस्त है। ये आवे में तो जैसे आप इथेरियम से बोरो कर रहे हो तो आपको इथेरियम पे ही वापस वहाँ पे you know return करना पड़ेगा, बट रेडिएंट अगर आप यूज़ कर रहे हो तो इथेरियम चेन से बोरो करके आप बी एस सी चेन पे रिटर्न कर सकते हो। सो यहाँ पे ओमनी चेन DeFi का प्रोटोकॉल बनाया है, इंट्रा ऑपरेबल DeFi का प्रोटोकॉल बनाया है रेडिएंट ने। यील्ड भी यहाँ पे अच्छा जनरेट होता है, ट्वेंटी परसेंट के आसपास यहाँ पे यील्ड जनरेट होता है, काफ़ी अलग अलग कॉइन्स में मिलता है। तो इसका जो कॉइन है वो भी काफ़ी सही है और इसकी एक्टिविटी भी आप ट्रैक करोगे तो काफ़ी सही है। तो ये आर डी एन टी जो है वो एक आप ट्रैक कर सकते हो, कू कॉइन पे ये भी अवेलेबल है। जो आवे का एक फोक है, आवे का नंबर वन फोक जो कह सकते हो ये है, इसका T V L one thirty six billion dollar के आसपास है। इसके बाद जो सेकंड कॉइन है वो कंपाउंड है, और थर्ड जो कॉइन है मेकर डाओ है, फोर्थ जो है Liquity है। तो Liquity का प्राइस एक्शन सबसे ज़्यादा बुलिश है राइट बाकी सबसे है, क्योंकि Liquity अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है बाइनेंस पे, बट और एक्सचेंज पे काफ़ी टाइम से था, कॉइन बेस पे तो पहले से था। बट इसका चार्ट आप देखोगे तो it is one of the best chart, like कल मैंने शेयर भी किया था, तो you know. और Liquity का फीस काफ़ी बढ़ रहा है, लाइक वहाँ पे फीस साइड पे काफ़ी लोग कर रहे हैं, और इसका स्टेबल कॉइन भी है जो डीपैग नहीं हुआ था इतना। और you know यहाँ पे इंटरेस्ट फ्री आप लेंडिंग बोरोइंग कर सकते हो, तो जीरो परसेंट इंटरेस्ट है, तो लोग यहाँ पे भी इसको भी ट्राई कर रहे हैं, इसका भी टी वी एल बढ़ रहा है। तो Liquity के Forks भी काफ़ी अच्छा कर सकते हो। तो Liquity है वो तो एक है ही है। इसके अलावा आपको Liquity के फोक अगर देख रहे हैं तो ये वेस्टा फाइनेंस करके आर्बिट्रम पे वेस्टा इसका कॉइन है, तो इसको भी आप देख सकते हो। सेवनटीन मिलियन डॉलर का इसका टी वी एल है और I guess इसका मार्केट कैप भी कम है, तो इसको भी आप देख सकते हो वेस्टा फाइनेंस को, यू नो। तो इसका market cap three point six million dollar के आसपास है। तो ये भी थर्टी परसेंट के आसपास चौबीस घंटे में ये भी बढ़ा है। तो वेस्टा फाइनेंस को भी आप देख सकते हो, रेडिएंट मैंने आपको बता ही दिया। इसके अलावा जो कंपाउंड के फोक्स है उस पर वीनस को देख सकते हो, वीनस भी अच्छा कर सकता है। आई डोंट थिंक इसके अलावा कुछ ज़्यादा खास है। वीनस एक है और ये मेयर फाइनेंस भी आप देख सकते हो, कावा के ऊपर है, you know, इस पर भी कुछ एक्टिविटी आ सकती है। और इसके अलावा अगर आपको इस पर देखना है मेकर डाओ के फोक्स पे, तो ये हेलियो प्रोटोकॉल है, इसको आप थोड़ा वॉच कर सकते हो। तो ये जो फोक्स है उनको भी वॉच करना है और आपको वॉच करना है, ये कॉइन आप देख लेना, टीए वगैरह आपको चेक करना है, फंडामेंटल चेक करना है, उनके बारे में पढ़ना है थोड़ा कि कुछ ऐसा न्यूज़ वगैरह है यार, ये किस टाइप से ग्रोथ हो रही है। ग्रोथ का नंबर इंपॉर्टेंट है कि इनकी टीवीएल ग्रोथ कैसी हुई, तो टीवीएल का डेटा आपको यहाँ पे मिल ही जाता है। सो आपको टीवीएल ग्रोथ देखनी है, DeFI लामा में देख सकते हो, टोकन टर्मिनल करके एक और टूल है, सो वो आप देख सकते हो। तो जो मेरे को फॉलो करते हैं उनको ऐसा पता ही है कौन से टूल कैसे यूज़ करना है। अगर आप पहली बार देख रहे हो मेरा video तो ये मैं इनकी जो गाइड है मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, टोकन टर्मिनल कैसे यूज़ करते हैं, DeFI लामा कैसे यूज़ करते हैं, वो यूज़ करना सीख लो भाई। सीखोगे तो कुछ ना कुछ हेल्प करेगा। ये जो कॉइन मैं आपको बता रहा हूँ आप खुद मेरे को बता सकते हो ढूंढ के, इतना ज़बरदस्त चीज़ है, you know, ये सीखोगे तो मज़ा आएगा, नहीं सीखोगे तो मज़ा नहीं आएगा। तो वो आप सीख लो तो ज़्यादा सही रहेगा। बाकी जो भी मैंने प्रोजेक्ट मेंशन किए हैं उस पर अगर आँख बंद करके पैसा डाल दिया तो पैसा हंड्रेड परसेंट डूबेगा, डूबेगा, हंड्रेड परसेंट डूबेगा। और आप मेरे पास आओगे तो मैं रिप्लाई दूंगा भी नहीं, है ना। तो इसलिए ये जो प्रोजेक्ट बताया उनके बारे में रिसर्च करो, टीए देखो उनका, फंडामेंटल देखो, टोकन टर्मिनल यूज़ करो, DeFI लामा यूज़ करो, सीखो अगर नहीं आ रहा यूज़ करना। उसके बाद आपको लगता है कि यहाँ पे पोटेंशियल है तो रिस्क मैनेज करके डालो, और उसके बाद पैसा तो डूब सकता है, you know, वो समझ के डालोगे तो ठीक रहेगा। क्योंकि ब्लाइंडली जोश में आके अरे सर ने कॉइन बताया चार पाँच पैसा डाल देते भाई पैसा मिल जाएगा, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, पैसा डूबेगा आपका, ऐसा सोचोगे तो डूबेगा, है ना। तो अगर वो माइंडसेट के साथ आप काम करते हो, एजुकेशन पे ज़्यादा फोकस रहता है, तो I think ये अपॉर्चुनिटी अच्छी हो सकती है आपके लिए। इससे पहले भी लिक्विड स्टेकिंग का नैरेटिव काफ़ी पहले मैंने लोगों को बताया था, ऑलमोस्ट दो तीन दो महीने पहले एल डी ओ जब you know एक डॉलर के आसपास था तब मैंने उसके बारे में बात की थी। तो you know तो नैरेटिव मैं काफ़ी जल्दी बताता हूँ, ये भी नैरेटिव काफ़ी जल्दी मैंने आपको बताया है। बाकी लोग इस नैरेटिव के बारे में हो सकता है एक महीने बाद बात करें, दो महीने बाद बात करें, बट अगर अभी इस नैरेटिव में आप इन्वॉल्व हो रहे हो तो आप अर्ली हो, काफ़ी अर्ली हो, ये चीज़ आप दिमाग में डाल सकते हो। बट उस पर मैं बोल रहा हूँ उस पर बिल्कुल बिलीव नहीं करना चाहिए, आपका खुद का रिसर्च करना काफ़ी ज़रूरी है। इसलिए मैं ये आपसे उम्मीद करूँगा कि आप खुद रिसर्च करो, खुद इनके बारे में पढ़ो, समझो, तो उससे आपको बेटर इंसाइट मिलेगी, आप खुद के लिए अच्छे डिसीजन ले पाओगे। So that are my thoughts in this video. I think आपको ये video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को लाइक करना, video को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चैनल पे काफ़ी कुछ कंटेंट बना हुआ है भाई, काफ़ी अमेजिंग कंटेंट बना हुआ है, काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है। इंडिया में कोई भी बंदा आपको इस टाइप का कंटेंट नहीं बना के देता जहाँ पे आपको इतना कुछ सीखने को मिलता है। तो मैं लिटरली बताता हूँ आप कैसे यूज़ कर सकते हो, कैसे प्लेटफॉर्म खुद यूज़ करके खुद फाइंड आउट कर सकते हो अच्छे प्रोजेक्ट।
You know तो ये जो डेटा मिल रहा है, ये जो कंटेंट आपको मिल रहा है, इसका सही फ़ायदा उठाओ, सीखो कुछ लाइफ में, सीखोगे तो काफ़ी कुछ हेल्प करेगा। जब बुल मार्केट आएगा तो अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी मिलेगी और पैसा भी कमा लोगे। बाकी कुछ आपके जो भी थॉट्स हैं आप कमेंट में बता सकते हो। मिलते हैं नए video में जल्दी। Thank you.